हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैंने आपको evs Pedagogy करवाई थी। evs Pedagogy का मैंने आपको सेकंड चैप्टर करवा दिया था, उससे रिलेटेड मैंने आपको एक पार्ट दिया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कि किस प्रकार के आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आज हम बात करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। अगर आपने थ्योरेटिकल पोर्शन देखा होगा तो ये सॉल्व करने में आपको आसानी होगी, नहीं देखा है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है evs Pedagogy 2019 करके, वहां पर जाकर आप देख सकते हो। ओके, तो आज इस वीडियो का आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन देखो क्या बोल रखा है कि कविता पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में गरीब, निरक्षरता और वर्ग असमानताएं जैसी सामाजिक मुद्दों पर बल देना चाहती है। तो निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम अनुभव इस उद्देश्य की प्राप्ति में अधिक प्रभावी होगा? तो आप देख सकते हो वो सारी चीजें हैं जो छोटे वर्गों के लिए ज्यादा जरूरी है, तो उन चीजों पर, सामाजिक मुद्दों पर क्या करना चाहती है कविता, बल देना चाहती है। तो किस अधिगम अनुभव को या उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए ये सही रहेगा? तो पहला ऑप्शन क्या बोल रखा है इसने, संबंधित मुद्दों पर विशेष या व्याख्यान का आयोजन करना। दूसरा, शिक्षार्थियों को संबंधित सामाजिक मुद्दों पर चार्ट तैयार करने के लिए कहना। तीसरा, शिक्षार्थियों को संबंधित जानकारी एकत्रित करना और उनका विश्लेषण करने के लिए सामूहिक परियोजना लेने के लिए कहना, और शिक्षार्थियों को संबंधित मुद्दे पर आपका स्लोगन लिखने के लिए कहना। तो देखिए यहाँ पर देखने से पता लग जाता है कि आपके जो बच्चे होंगे, यानी कि जो आपकी क्लास के स्टूडेंट्स होंगे, अगर आप उन बच्चों को खुद ही कहोगे इस प्रकार की चीज़ों की जानकारी एकत्रित करके लाओ, इकट्ठा करके लाओ, तो बच्चे के अंदर क्या विकसित होगा, दो चीज़ का विकसित होगा, एक संयोग में काम करना और एक समाजीकरण मुद्दे, जो आपका समाजीकरण का विकास करना होता है बच्चे के अंदर, वो विकसित होगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हम इसका बिल्कुल सही आंसर मानेंगे कि शिक्षार्थियों को इसी संबंधित जानकारी एकत्रित करने के लिए कहेंगे, उसका विश्लेषण करने के लिए कहेंगे और सामूहिक या सामाजिक परियोजना का बनाने के लिए करेंगे। ओके, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईवीएस में किसी अच्छे गृह कार्य को मुख्यतः किस पर केंद्रित होना चाहिए? तो आपका जो ईवीएस है, एनवायरमेंट स्टडीज है, उस पर जो आपका गृह कार्य होना चाहिए किस पर केंद्रित होना चाहिए? पहला, मास्टरिंग लैगिंग के ऊपर। दूसरा, विस्तारित अधिगम के लिए चुनौती और उत्तेजना के लिए समय का सदुपयोग का, या आपका पुनर्वर्तित और आपका प्लबीकरण का। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन हम एज इट इज का एज इट इज आपका पेपर में पूछा जा चुका है और सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि आपका मास्टरिंग लैगिंग का होगा। बिल्कुल, क्योंकि इसमें सारे बच्चे क्या होंगे, खुद इन्वॉल्व होते हैं और गृह कार्य के रूप में ईवीएस के ये सबसे अच्छा होता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर की अच्छी ईवीएस पाठ्यचर्या में होनी चाहिए। तो अब अगर आप प्राथमिक स्तर यानी कि एक से पांचवी तक की क्लास के बच्चों को पढ़ा रहे हो तो उनकी ईवीएस की पाठ्य पुस्तक में क्या होना चाहिए? तो पहला है अपने आसपास को खोजने के अवसर देना, मतलब आसपास की चीजों को खोजने के लिए उन्हें बच्चों को अवसर देना। दूसरा, संकल्पनाओं की विस्तारित व्याख्यान पर आधारित एकीकृतता।
तीसरा, पदों की यथार्थ परिभाषा, ये देखिए परिभाषा और रटने वटने वाली चीज तो कभी भी नहीं होनी चाहिए प्राथमिक स्तर पर, तो थर्ड ऑप्शन तो यहाँ से हटाई दो। और लास्ट है पाठ के अंत में अधिक अभ्यास, ध्यान रखिएगा अधिक अभ्यास कभी भी नहीं होना चाहिए, जरूरत के हिसाब से अभ्यास होना चाहिए। ओके, तो ऑप्शन थर्ड और फोर्थ इसका तो वैसे ही हटा दो। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही मानेंगे हम कि अपने आसपास की जो खोजने के अवसर होने चाहिए, बच्चों का ऐसा आपका इन्वायरमेंट देना चाहिए कि बच्चों को उस चीज़ को खोजने का अवसर मिले अपने आसपास के वातावरण में। ओके, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर था। नेक्स्ट है आपका प्राथमिक स्तर पर शिक्षक की खेल विधि आधारित है। तो शिक्षक की खेल विधि, और ध्यान रखिएगा प्राथमिक स्तर पर पूछी गई है, तो कैसी होनी चाहिए? विकास के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर, शिक्षण के समाजशास्त्रीय सिद्धांत पर, शारीरिक या आपके शिक्षा कार्यक्रम के सिद्धांत पर, या शिक्षण विधि के संबंध में। ध्यान रखिएगा यहाँ पर क्या बोल रखा है, खेल विधि के अनुसार। तो हम ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही मानेंगे कि विकास के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आपके आपकी सारी की सारी क्या होनी चाहिए, वो स्टैब्लिश होनी चाहिए, आधारित होनी चाहिए खेल विधि में। ओके, क्योंकि आपका मनोवैज्ञानिक सिद्धांत कैसा होता है आपका विकास का, जैसे बच्चे की जरूरत होती है उसी के अनुसार अवसर प्रदान करना, वातावरण बनाना, निर्माण करना, यानी कि सारी की सारी चीजें कैसी होती हैं एज ए प्लेवे मेथड के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रखा है, ईवीएस कक्षा में सामाजिक असमानताओं पर अधिक बल देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अधिक प्रभावी अधिगम अनुभव होगा। तो आपकी ईवीएस की कक्षा है उसमें आपकी जो कौन सा आपका ऐसी है जो सामाजिक असमानताओं के ऊपर अधिक से अधिक बच्चों के अंदर इसमें इन्वॉल्व किया जा सके। तो पहला आपका संबंधित मामला यानी कि जो आपकी समस्या है उस पर विशिष्ट भाषण का आयोजित करना। दूसरा है आपका संबंधित मामलों पर क्विज प्रतियोगिता यानी कौन बनेगा करोड़पति का तरह की प्रतियोगिता का संचालन करना। तीसरा है विद्यार्थियों से समूह परियोजनाओं का भार अपने ऊपर लेने के लिए कहना। ये तो बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड ही होगा कि जो आपकी समस्या है उसके ऊपर जो आपका नियोजित होना चाहिए, जो समस्या है उसका समाधान निकालने के लिए बच्चों क्या कहा जाना चाहिए, वो बच्चे क्या कहा जाना चाहिए कि जो आपकी समस्या है उसका समाधान निकालने के लिए बच्चे अपने ऊपर उस चीज का भार ले ले, मतलब उस सारी की सारी क्रियाओं को खुद करके देखे। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हम बिल्कुल सही मानेंगे कि अपने द्वारा करा गया कार्य सबसे सही रहता है, करके सीखने वाला कार्य। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रेल लिपि के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा आपका सही है, उसका अध्ययन कीजिए के करने के लिए बोल रहा है। तो नीचे बोल रखा है पहला, ब्रेल को मोटे कागज पर बिंदु यानी कि उभरे हुए बिंदु बनाकर लिखा जाता है। बिल्कुल सही बात है, मैंने आपको बताया था ब्रेल लिपि जो होती है उनके कागज बहुत मोटे मोटे होते हैं और वहां पर जो लिखा होता है वो उभरे हुए बिंदु जिनको छू छू कर पढ़ना होता है। नेक्स्ट है आपका, यह लिपि आठ बिंदुओं पर नहीं, यह लिपि आपकी छह बिंदुओं पर आधारित होती है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड तो गलत हो गया। थर्ड बोल रखा है बिंदुओं की पंक्तियां किसी नुकीले औजार से बनाई जाती है। बिल्कुल सही बात है, बिंदु की जो पंक्तियां होती है उसमें जो उभराए हुए छेद होते हैं, बिंदु होते हैं, वो किसी नोकीले नोकीले औजार से बनाए जाते हैं। और फोर्थ है आपका, इसे उभरे हुए बिंदुओं पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है। तो ये तो मैंने अभी आपको बताया कि हाथों को फेर फेर कर यहाँ पर पढ़ा जाता है। तो ऑप्शन नंबर इस हिसाब से क्या होगा, पहला, तीसरा, चौथा सही होगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर के ईवीएस की पाठ्यचर्या को शुद्ध विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की संकल्पनाओं को सम्मिलित करके विकसित किया गया है, ऐसा करने का मुख्य उद्देश्य है। तो ऐसा क्या क्यों करा गया है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पढ़ाई की विषय की संख्या को कम करना, दूसरा विद्यार्थी के बस्ते को बोझ को कम करना, तीसरा विषय अध्यापक की आवश्यकताओं को कम करना और चौथा शिक्षार्थियों को पर्यावरण को संकल्पनावादी ढंग से देखने योग्य बनाना। तो इसका सही जो आंसर होगा वो आपका विद्यार्थियों के बस्ते के बोझ को कम करने के लिए बात करी गई थी, क्योंकि सामाजिक विज्ञान और आपकी शुद्ध जो विज्ञान थी दोनों को मिक्स करके मर्ज करके एक बुक बनाई गई थी। तो इससे सही क्या होगा आपका, एक तो बच्चों को पढ़ने के लिए अच्छा योग्य प्रतिफल मिले, उसके साथ साथ में उनके जो बस्ते हैं उनका बोझ कम करने के लिए भी कहा गया था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर के शिक्षार्थियों में मानचित्र बनाने और समझने के लिए निम्नलिखित में से कौन से या किन कौशल या कौशलों के विकास की आवश्यकता है? तो किन कौशलों की आवश्यकता है आपकी? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट, स्थान की समीक्ष स्थिति की समझ का, स्थान की समक्ष दूरी और दिशा की समझ का, प्रतीकों और स्केल के या पैमानों की समझ का, या स्केल पैमानों के अनुसार स्पष्ट ड्राइंग बनाना। तो ध्यान रखिए जो आपके मानचित्र होते हैं उसके लिए आपके स्थानों की समक्ष दूरी और दिशा दोनों की समझ होनी चाहिए, तो आपकी कुशलता विकसित होगी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक कक्षा में पर्यावरण अध्ययन को सीखने सिखाने में कहानी एक महत्वपूर्ण पहलू है। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा कक्ष में कहानी सुनने को शिक्षण कौशल के रूप में सम्मिलित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम उपयुक्त कारण है? तो इनमें से कौन सा है कहानी कविताओं को सम्मिलित करने से सबसे कम उपयुक्त? पहला, कहानियों में व्यक्ति के अनुभव शामिल होते हैं। दूसरा, कहानी अनेक विषय क्षेत्रों को छूती है। तीसरा, कहानी कक्ष प्रबंध में सहायता प्रदान करती है। और चौथा, कहानी पर्यावरण अध्ययन अवधारणाओं से समझ जोड़ने के लिए संबंध उपलब्ध करती है। तो ध्यान रखिएगा सबसे कम उपयुक्त बोल रखा है इसमें। ओके, तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका, कहानी में व्यक्तियों के अनुभव शामिल होते हैं। ये आपका कम क्षेत्र है किसी भी चीज को विकसित करने के लिए। बाकी तीनों के तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट थे कि कहानी अनेक विषय के क्षेत्रों को छूती है, कहानी कक्षा प्रबंध में सहायता करती है और कहानी पर्यावरण अध्ययन की अवधारणा को संबंध जोड़ने के लिए सबसे संदर्भ उपलब्ध कराती है। तो ऑप्शन नंबर तीनों ही सही थे, कम उपयुक्त पहले वाला। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के अधिगम का सिद्धांत कौन सा है? तो पर्यावरण अध्ययन के अधिगम का सिद्धांत आपका यहाँ पर पूछा गया है। तो पहला, आवश्यकता का सिद्धांत, उपयोगिता का सिद्धांत, जीवन से संबंधित होने का सिद्धांत या उपयुक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ बिना देखे बिना सोचे आंख बंद करके लगा दो, क्योंकि ये तीनों के तीनों उपयुक्त है आपके पर्यावरण अध्ययन के सिद्धांत में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के लिए कौन सी विधि प्रभावशाली है? अब यहाँ पर कहाँ बोल रखा है? प्राथमिक स्तर पर। तो योजना, कहानी, व्याख्यान या वाद विवाद। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, कहानी विधि। प्राथमिक स्तर पर कैसे पढ़ाया जाता है बच्चों को? प्लेवे मेथड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेत होता है? तो कौन सा आपका एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेत बोला गया है? तो पहला, कक्षा में अधिकतम उपस्थिति, बच्चों द्वारा प्रश्न पूछना, कक्षा में एकदम खामोशी या गृह कार्य पूर्ण करना। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर था कि बच्चों द्वारा प्रश्न पूछना आपका एक अभिप्रेरित शिक्षण है। क्यों? क्योंकि बच्चा जब प्रश्न तभी पूछेगा जब उस चीज में कोई डाउट होगा, कोई चीज समझ में नहीं आएगी या उसके बारे में कुछ अच्छे से विस्तारित जानना चाहेगा, इसलिए तब प्रश्न पूछता है। तो अभिप्रेरित शिक्षण का क्या होगा? बच्चे द्वारा प्रश्न पूछना। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा। अब से सीखने की प्रक्रिया में जो आपकी अभिप्रेरणा होती है वो किस रूप में कार्य करती है? बच्चों में सीखने के प्रति रुचि का विकसित करती है या विकास करती है। बाकी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपकी जो अभिप्रेरणा होती है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है कि बच्चों को जब सीखने सिखाने की प्रक्रिया में जब अभिप्रेरणा देते हैं, दिया जाता है ना, तो सीखने और सिखाने की प्रक्रिया में क्या होता है, उसका रुचि विकसित होती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र की मूलभूत अवधारणा की समझ विकसित की जा सकती है। तो मूलभूत अवधारणा की समझ विकसित कैसे की जा सकती है? बाजार या आपका के रोल प्ले का आयोजन करवाकर, या बैंक पोस्ट ऑफिस का भ्रमण करवाकर, या मूल जैसी आ, आपकी अमूर्त अवधारणाओं या उदाहरण द्वारा व्यक्त करके, या उपयुक्त सभी। तो सही आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर होगा। जहां पर भी आपका रोल प्ले की बात आ जाए ना, तो रोल प्ले का सबसे बेस्ट इंपॉर्टेंट वही होगा, बच्चे की उसमें भावनात्मक विकास होता है और उसके साथ साथ में ज्ञान भी प्राप्त होता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही था आपका कि बाजार के रोल प्ले का आयोजन करवाकर उसमें ये विकसित किया जा सकता है समझ। ओके, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस यही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज आपको बताने थे। तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा कि इनमें टोटल क्वेश्चनों में से आपके कितने क्वेश्चंस बिल्कुल सही हुए। अगर इस क्वेश्चनों में कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।